अगर किसी high court के जज, जस्टिस, अगर वो अपने पद से इस्तीफा दे दे और किसी पार्टी में जुड़ने की बात हो, उस पार्टी से लोकसभा का चुनाव लड़ने की बात हो और वो ये कहें कि मैं उस पार्टी के संपर्क में सिर्फ सात दिन पहले आया हूँ, सात दिन में हमारी बातचीत हुई और मैंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया, इस दौरान मैंने कोई फैसला भी नहीं दिया, तो क्या सामान्य आदमी कोई मानेगा? इतना भी सामान्य नहीं है ये कि कोई भी मान जाए। एक justice, justice Abhijit Gangopadhyay Calcutta high court के नामी चर्चित, कई मामलों में उनकी सुर्खियां जो हिंदी प्रदेशों में भी हुई, उनको कुछ फैसले उस पर चर्चा हुई, उन्होंने इस्तीफ़ा दिया और इस्तीफ़ा देने के बाद आज उन्होंने ऐलान किया कि मैं Bharatiya Janata Party से, Bharatiya Janata Party ज्वाइन करने वाला हूँ सात तारीख को। और उसके बाद उनकी लोकसभा चुनाव लड़ने की भी चर्चा है, किस सीट से उस पर भी आएंगे, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन जब कोई जज इस तरीके से अपने पद पे रहे और अचानक से इस्तीफा देकर के किसी एक पार्टी से जुड़ने का ऐलान कर दे, तो क्या उसकी विश्वसनीयता पर सवाल नहीं उठेंगे? क्या उसने जो फैसले दिए या सुनाए उनको दूसरे चश्मे से नहीं देखा जाएगा? ये प्रश्नवाचक चिन्ह उस पर नहीं लगेगा? आम पब्लिक कुछ भी सोचे या देखे, लेकिन विपक्षी तो तुरंत सवाल उठाने लग जाते हैं। मेरे साथ सोम है और सोम बताएंगे कि एक्चुअल में हुआ क्या है, जस्टिस गंगोपाध्याय की क्या कहानी है। सोम, थोड़ा इसको विस्तार से आप बताइए।
आ, मैंने इन पर प्रोफाइल लिखी कल जब हम लोगों के पास खबर आई कि इन्होंने इस्तीफे की घोषणा की है।
हम्म
इस्तीफा इन्होंने इन्होंने कहा कि मैं मंडे को कोर्ट जाऊंगा, मेरे कुछ पेंडिंग मैटर्स हैं और मैं ट्यूसडे को इस्तीफा दूंगा। तो आज उन्होंने अपने वादे मुताबिक इस्तीफा दे दिया। तो ये इनका नाम कई केसेस में आया है, लेकिन सबसे पहले एक बेसिक फौरी इनका जो परिचय है वो ये कि कलकत्ता में ये जन्मे, वहीं पढ़ाई लिखाई हुई इनकी, और फिर इनके पिता जो थे वो एक नामी वकील थे शहर के। बावजूद इसके इन्होंने वेस्ट बंगाल सिविल सर्विसेज से अपना मतलब ग्रेजुएशन के बाद वो किया, वकालत नहीं चुनी। और दीनापुर ज़िले में ये बतौर ग्रेड ए अधिकारी पोस्ट पोस्टेड थे। फिर उन्होंने वहाँ पे अपना कार्यभार संभाला। फिर बाद में इन्होंने इस्तीफा देकर ये एक सरकारी वकील बने और मई 2018 में जाके ये इनको एक अतिरिक्त न्यायाधीश नियुक्त किया जाता है। जुलाई 2020 में यानी दो साल बाद इनको स्थायी न्यायाधीश बनाया जाता है। तो ये एक उनका फौरी परिचय है। अब हम लोग इन कुछ केसेस जिससे बेसिक हम एक समझ सकें कि कैसे, क्योंकि बार बार इनके इनके साथ ये चीज़ जोड़ी गई कि इनका वेस्ट बंगाल सरकार, ममता बनर्जी सरकार के साथ एक टसल रहा। तो तीन केसेस देख लेते हैं। एक जो था वो था कि पश्चिम बंगाल का जो शिक्षा शिक्षक भर्ती घोटाला था, तो उसमें नॉन टीचिंग और टीचिंग स्टाफ की अवैध भर्ती व्यापक तौर पर ऐसे आरोप लगे। और आपको याद होगा तब के जो शिक्षा मंत्री थे पार्थ चटर्जी, वो गिरफ्तार भी हुए थे इसी इसी केस में थे वो।
गिरफ्तारी हुई।
तो उस समय क्या हुआ था कि जब ये सुनवाई कर रहे थे और इन्होंने ही वो आदेश दिया था कि छत्तीस हज़ार शिक्षक जो है उनकी नियुक्ति को रद्द किया जाए। बाद में वो जो आदेश था उसको रोक दिया गया, लेकिन यही वो जज थे। तो इन्होंने उसी सुनवाई के दौरान एक टीवी इंटरव्यू दिया एक न्यूज़ चैनल को, और उसमें उन्होंने जो ममता बनर्जी के भतीजे और टीएमसी के जो नंबर टू आप कह लीजिए ममता बनर्जी के और टीएमसी के जो सांसद हैं अभिषेक बनर्जी उनके फाइनेंसेस पर सवाल उठाए आ, सीधे तौर पे। और उन्होंने सिर्फ वो एक मौका है, फिर मैं थोड़ा सा डाइवर्ट कर रहा हूँ, लेकिन एक और बार उन्होंने एक पब्लिक डोमेन में कहा कि भाईपो यानी जो भतीजे को कहते हैं बंगाली में, वो धन जुटा रहे हैं। तो वो इस तरह के जो फाइनेंसेस के आरोप है उन्होंने उस समय लगाए। सीजेआई चंद्रचूड़ ने इस मामले का, इस इंटरव्यू को देखा होगा, उनके नज़र में आया जो भी, उन्होंने संज्ञान लिया और उन्होंने पहले हिदायत दी कि पहले तो अगर आप किसी मामले की सुनवाई कर रहे हैं तो आप टीवी इंटरव्यूज़ नहीं दे सकते हैं न्यूज़ चैनल को। और इनको तुरंत उस केस से कहा गया कि Calcutta high court के जो चीफ जस्टिस थे उनको कहा गया कि इनको रीअसाइन करिए, ये केस ये नहीं करेंगे। इन्होंने उसी शाम घंटे भर, दो घंटे के अंदर एक सुओ मोटो कॉग्निजेंस फाइल किया सुप्रीम कोर्ट में और इन्होंने बोला कि मेरी जो इंटरव्यू था उसका ट्रांसलेशन इनको भेजा जाए, क्योंकि शायद बंगला में वो इंटरव्यू था, तो उसका ट्रांसलेशन सुप्रीम कोर्ट को दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट की एक बेंच बैठी शाम में, मतलब लेट इवनिंग शिफ्ट बैठक हुई, और उसमें उन्होंने बोला कि ये न्यायिक अनुशासन के ख़िलाफ़ है जो इन्होंने, जो इनका एक्ट है, जो इनका इंटरव्यू है। और जनरली होता नहीं है कि इतना विजिबल टसल दिखे, लेकिन इन्होंने जो रिप्लाई किया, रिस्पॉन्स किया सुप्रीम कोर्ट, वो ये उन्होंने ये लिखा, जुग जुग जियो सुप्रीम कोर्ट। तो सुप्रीम कोर्ट से सीधे बैर लेने वाला एक जस्टिस, ममता बनर्जी सरकार, एक राज्य सरकार से बैर लेने वाला एक जस्टिस, एक तरह की उस समय एक छवि इनकी तब एक गढ़ी गई। फिर एक दूसरा केस जो हम लोग देखते हैं, वो हम देखते हैं इसी साल की 24 जनवरी को आ, मेडिकल कॉलेजेस में राज्य के कुछ कथित अनियमितताएं थीं, उसकी इन्होंने सीबीआई जांच का आदेश दिया। तो राज्य सरकार फिर से high court में अपील की, डिवीज़न बेंच को, मतलब एक हायर बेंच को उन्होंने अपील किया, वहाँ से ये इस आदेश को रोक दिया गया। तो उस बेंच में थे डॉक्टर जस्टिस सौमेन सेन और जस्टिस उदय कुमार, उनकी बेंच थी, उन्होंने रोक दिया ये कहते हुए कि राज्य सरकार को अपना पक्ष रखने का मौका नहीं दिया गया है, इसलिए ज़रूरी है कि एक बार और अपील की जाए और फिर हम लोग सुनवाई करेंगे। तो जस्टिस गंगोपाध्याय ने जो जिनका फैसला था सीबीआई का, उन्होंने एक लिखित पत्र लिखा और उसमें अपने सीनियर जस्टिस सेन के खिलाफ लिखा कि बहुत गंभीर आरोप लगे और साफ साफ लिखा कि वो साफ तौर पर इस राज्य के राजनीतिक दलों के लिए काम कर रहे हैं, अपने अपने से सीनियर जज के लिए।
अच्छा, अपने से सीनियर जज के
जबकि हम जुडिशरी में इस तरह के टसल्स नहीं देखते हैं कि किसी सीनियर के ऊपर, किसी जज के जजमेंट के ऊपर कोई कमेंट करता है। तो इन्होंने वो एक ये भी इनका एक वो रहा है।
पैबंद है
हाँ, और शिक्षा भर्ती घोटाले में एक और चीज़ इनके कोर्ट रूम ड्रामा जिसको आप कहेंगे वो हुआ था कि एक बार मतलब इसी जब पार्थ चटर्जी का की गिरफ्तारी के आसपास की बात है कि इतनी बहस बढ़ गई थी कि मतलब मामला हिंसक हो गया था। कई जगह तो ये भी छपा है मीडिया रिपोर्टों में कि हाथापाई तक की नौबत थी, लेकिन अब वो आपस में थी, कितना टसल था, वो गर्मा गर्मी थी। उस गर्मा गर्मी के बीच इन्होंने, जो पत्रकार थे उन्होंने बोला कि इसको देखो ये क्या हो रहा है, मतलब उन्होंने बोला कि इसको रिकॉर्ड करो पत्रकारों को, और एक वकील को अरेस्ट भी करवाया इसी केस में। तो इस तरह का तब से थोड़ा एक वकीलों के एक गुट, जिनको आप कोट इन कोट कह सकते हैं कि जो सत्ता के, बंगाल की सत्ता के करीब, करीबी माने जाने वाले उस तरह के वकील हैं, उन, उस गुट से इनकी तनातनी भी चलती रही बतौर जस्टिस। तो इनका इस तरह का एक कार्यकाल रहा है जिसमें पर, पर्याप्त विवाद है।
तो एक जस्टिस जो दूसरे जस्टिस के ऊपर आरोप लगाते हैं कि ये राजनीतिक दल के प्रति जो है रुझान रखते हुए काम कर रहे हैं, वो खुद इस्तीफा देकर के एक राजनीतिक दल से जुड़ने का ऐलान कर देते हैं। इनका जो हमारे साथी सोम ने बताया कि चीफ जस्टिस से भी इन्होंने भसड़ पाली हुई थी, ये जो है कमेंट जो राजनीतिक टिप्पणियां भी करते रहे, जो कि जस एक होता है कि जज आमतौर पे जो थोड़ा एक मर्यादित और इशारों में बात करते हैं, तो जब ये भाईपो और इस तरीके के शब्द का इस्तेमाल करना तो डायरेक्ट एकदम पॉलिटिकल कमेंट्री हो गई, जैसे एक दूसरे के दल के नेता करते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अगर वो BJP के नेता BJP के नेता टीएमसी पे, टीएमसी के नेता BJP पे तो करते ही रहते हैं।
हम्म।
लेकिन अब यहाँ पे चर्चा जो है सोम वो ये है कि ये ईस्ट मिदनापुर की तमलुक लोकसभा से ये चुनाव लड़ सकते हैं। सात तारीख को ये जस्टिस गंगोपाध्याय और जो दिवेंदु अधिकारी हैं, शुभेंदु अधिकारी के छोटे भाई, फिलवक्त वो वहाँ से टीएमसी के सांसद चुने गए थे 2019 में, लेकिन जब शुभेंदु चले गए तो साथ में पूरा कुनबा गया। ईस्ट मिदनापुर शुभेंदु अधिकारी का गढ़ माना जाता है। उसी सीट से Bharatiya Janata Party दिवेंदु को टिकट ना दे करके गंगो जस्टिस गंगोपाध्याय को टिकट दे सकती है, ऐसी चर्चा है सोर्सेस के हवाले से।
हम्म।
लेकिन चर्चा इस बात की भी है कि क्या जजों का कोई एक कूलिंग पीरियड होना चाहिए, और लंबे समय से इस पे बात होती आ रही है। जब कोई भी किसी जज को, जैसे जस्टिस सीजेआई रंजन गोगोई थे और जैसे अभी जस्टिस सदा पी सदाशिवम थे, उनको जो कांग्रेस गवर्नमेंट ने बनाया गया था, फिर ये अब्दुल नज़ीर जो बनाए गए राज्यपाल, तो एक सवाल रह रह करके उठते हैं कि भाई अगर कोई जज पद पे सुप्रीम कोर्ट के या high court से रिटायर होते ही, और इनका तो अगस्त में रिटायरमेंट होना था, इन्होंने प्री, जैसे हमने देखा है कई अधिकारी, जैसे उत्तर प्रदेश में हमने देखा कि कमिश्नर थे, उन्होंने इस्तीफा दिया और वो चुनाव लड़े, बाद में मंत्री बन गए, कानपुर के कमिश्नर थे।
रंजन गोगोई के समय सदाशिवम। हम्म। हम्म हम्म।
अब जब जज इस तरीके के फैसले लेते हैं तो लोगों में थोड़ा सा इस तरीके के सवाल तो आते ही हैं।
हम्म।
विपक्ष ने क्या कहा, माने जो इनका विपक्ष है फिलहाल टीएमसी,
टीएमसी। जब इन्होंने इस्तीफे की घोषणा की थी तो टीएमसी की तरफ से जो एक तरह से कह लीजिए कि विप लाइन थी, जो एक ही तरह की बात जो लोग कह रहे थे वो ये कह रहे थे कि हम तो पहले से ही कहते थे कि ये आ, आ, भाजपा के हैं और भाजपा के साथ हैं। आ, लेकिन इसमें मज़े की बात यह है कि चलिए उन्होंने तो विपक्ष ने तो ये कहा, लेकिन भाजपा ने भाजपा की तरफ से ये लाइन आई कि हमें लगता है कि भाजपा उनकी पहली पसंद होंगे, और कांग्रेस की तरफ से अधीर रंजन चौधरी ये कह रहे हैं कि न्याय के मसीहा हैं। तो मतलब दोनों उनको लुभाने की अपने तरफ से प्रयास कर रहे थे। जैसे इनकी घोषणा की बात आई कि अब ये इस्तीफा देंगे, तो दोनों पार्टियों ने पिच किया। अब अब ये बात एकदम लगभग लगभग तय ही है कि अब ये इनको शायद, मतलब जो सूत्र हमें बता रहे हैं कि इनको टिकट मिल जाए भाजपा से। लेकिन इन्होंने जब इनसे पूछा गया कि आप किस पार्टी से लड़ेंगे, तो उन्होंने बोला कि भाई मैं तो जो मुझे टिकट देगा, क्योंकि इन लोगों ने मुझे चैलेंज किया है, टीएमसी वालों ने, तृणमूल ने मुझे चैलेंज किया है कि आप राजनीति में उतर कर देखिए और तब आपको पता चलेगा, तो मैं उस चैलेंज को स्वीकार करना चाहता हूँ और जनता ने जो भरोसा इन लोगों पर जताया वो लोग इस पर खरे नहीं उतरे और मैं मुझे लगता है कि मैं उतरूंगा। तो इन्होंने तुरंत ही अपनी मंशा जो है वो जाहिर कर दी थी इस्तीफे की घोषणा के साथ ही। और तब टीएमसी ने साफ साफ यही कहा था कि हमें तो पहले से ही पता था कि चलो ये, ये बड़ा भला, इन्होंने ये लिखा है, सच में कहा है कि भला किया कि इन्होंने खुद से बता दिया, हम तो बहुत पहले से कह रहे थे।
बात यही है कि कोई भी व्यक्ति जो न्याय के पद पर बैठा हुआ है, वो चाहे BJP में जाए, चाहे कांग्रेस में जाए, चाहे Bharatiya Janata Party में जाए, किसी भी पार्टी में जाए, तो सवाल तो उठेंगे ही। और उसके बाद फिर उसके फैसलों को भी आम समाज और हम पत्रकार भी उस नज़रिए से आदमी देखने लग जाता है कि क्या इनके फैसले राजनीति से प्रेरित तो नहीं थे। ये बात उठाई जाने लग जाती है। आमतौर पे होता है भाई जज तो फैसला सबूतों और तमाम चीज़ों के आधार पे देते हैं, लेकिन जब इस तरीके के राजनीतिक फैसले लिए जाते हैं तो जो फैसले होते हैं उनकी निष्ठा पे सवाल उठते हैं। और या इस केस में भी उठ रहा है, हो सकता है ये कोई बहुत बड़ी बात ना लगे यहाँ के लोगों को या फिर जो हिंदी पट्टी के लोग हैं कि यार बंगाल का मामला हमसे क्या है, लेकिन ये अगर इस तरीके की रवायत देखने को आगे मिलती है तो ये अपने आप में बहुत ही अलग तरीके की रवायत होगी। और इसको किस नज़रिए से बाकी लोग देखेंगे, बुद्धिजीवी वर्ग है या फिर जो पत्रकार फ्रेटर्निटी या फिर खुद जो इनकी जस्टिस फ्रेटर्निटी वो किस तरीके से देखती है, ये भी बहुत दिलचस्प रहेगा देखना। अब सात तारीख को justice gangopadhyay ज्वाइन करेंगे, उसके बाद क्या उन्हें टिकट में नाम आएगा, ये सब भी देखने वाली बात होगी। अभी तक जो चल रहा था वो हमने आप तक पहुंचाया, ये जानकारी हमें लगा ये ज़रूरी जानकारी है जिसे देश के हर तबके हर नागरिक को जानना चाहिए। आपको ये पूरी बातचीत सोम ने जो जानकारी दी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। मेरा नाम अभिनव पांडे है, मेरे साथ कैमरे के पीछे मेरे साथी जतिन गोठवाल हैं। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।